इसके साथ बात करें यहाँ से अगर अब बिनौला खल की, तो हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का दिसंबर वायदा 2860 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 2917 का हाई लगा चुका है, मामूली सी करेक्शन है। कल के कारोबारी सत्र में आपने बिनौला खल में 2900 का लेवल टच होते हुए देखा था, 2900 का लेवल लगते देखा था। वही लेवल हमने आज सुबह भी आते हुए देखा कि सुबह बिनौला खल 2900 के ऊपर ट्रेड करता नजर आया। अभी भी 2917 का हाई लगा हुआ है, लेकिन 2900 के लेवल्स पर ट्रेडिंग देखने को नहीं मिल रहा है। हाई भले ही लगा हो, लेकिन 2900 के लेवल्स पर अब ट्रेडिंग देखने को नहीं मिल रही है। शाम कारोबारी सत्र होते होते हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन बिनौला खल में हल्की सी मामूली सी करेक्शन बनती नजर आ रही है। लेकिन जानकारों के मुताबिक इससे एक बात ज़रूर साफ हो गई है कि बिनौला खल जो 2900 का लेवल छू नहीं पा रहा था, टच नहीं कर पा रहा था, वहां से अब बिनौला खल ने एक अच्छा ब्रेकआउट लेवल दिया है। और आगे जो बाजार के जानकार हैं उनको यही उम्मीद है कि बिनौला खल अब आने वाले समय में 2900 के लेवल के बाद 3000 के भी पार जाता नज़र आ सकता है। बिनौला खल जब रफ्तार पकड़ेगा कीमतों में तो एकदम से तेज़ी पकड़ेगा और तेज़ी के ओर जाता नज़र आएगा। वहीं साल 2022 में बिनौला खल आपको काफ़ी शानदार मुनाफा देता नज़र आ सकता है। जानकारों के मुताबिक जो हाजिर व्यापारी हैं और जो वायदा व्यापारी हैं वो साल 2022 तक बिनौला खल में अपना स्ट्रेटेजी बनाकर चल सकते हैं। मार्च 2022 तक बिनौला खल आपको काफ़ी बेहतरीन मुनाफा देता नज़र आ सकता है। दूसरा हम बात करें अगर बिनौला खल की मांग की, तो बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो डेयरी और पोल्ट्री सेक्टर से निकलती नज़र आ सकती है। तो बिनौला खल की कीमतों में अभी रफ्तार तो हमने बनती देखी है कि स्टार्टिंग तो हो गई है, अब ये रफ्तार 2022 के मार्च तक अब ये जारी रह सकती है।